पुलन शेहर में एक सनकी चाचा ने मामूली विवाद में अपनी भतीजी को मारी गोली पिडिता को कराया गया अस्पताल में भरती खत्रे से बाहर बताई जा रही पिडिता पुलिस ने पिता की शुकायत के अधार पर मुकदमा दर्ज कर आरोपी चाचा रामपरताप उर्फ पप्पू को किया गरफतार कबजे से अवेत तमंचा भी बरामत आरोपी को बेजा गया जेल अरनिय थाना छेतर के लखनवाडी गाओ का मामला विवाहिता की संदिक परिस्तितियों में मौत फांसी के फंदे पर जूलता मिला शव माई के पक्ष ने ससुराली जनों पर लगाया दहिच के लिए हत्या कर शव फंदे पर लटकाए जाने कारोग पुलिस और फोरेंसिक टीम मौके पर पंचायत नामे की कारवाई के बाद पोस्ट मॉटम को भेजा गया शव ससुराली जनों के खिलाफ मामला दर्जकर जांच में जोटी पुलिस बुलन शहर के नरसेना थाना शेतर के जलालपूर का मामला चोरी का खुलासा नहीं होने से खफा परिवार ने किया पुलिस आफिस में आतमधा का प्रयास मंडी चौकी शेतर में दो अगस्त की रात को हुई थी व्यपारी की इलेक्ट्रोनिक की दुकान पर लाखो रुपे की चोरी अब तक नहीं हुआ चोरी की घटना का खुलासा पीडिद परिवार ने सेसपी दफ्तर में पहुँच कर किया आतमधा का प्रयास पुलिस ने पीडिद परिवार के हाथ से छीनी जोलन शील पदार्थ से भरी केन बुलन शेहर की कूतवाली दिहात मंडी चौकी शेतर का मामला आठ वर्ष ये मासुम के साथ रेप के बात की गई हत्या मामले में आज बुलन शेहर की स्पेशल पॉक्सो कोट ने आरोपी अशोक को दोशी करार देते हुए फांसी की सजा सुनाई साथ ही एक लाख रुपे का जुर्माना भी लगाया गया है करीब एक साल बाद आए कोट के फैसले पर पीडित पिता की प्रतिकरिया फैसले से खुश है परीजन बेटी को मिला इंसाफ दोशी को यही सजा होनी चाहिए थी बीते वर्ष चार अगस्त को आरोपी अशोक ने दिया था नावाली के साथ दुशकर्म और गलादवा कर हत्या की घटना को अंजाम पॉक्सो कोट की पीठा सीन अधिकारी डॉक्टर पल्लवी अग्रवाल ने एक साल की सुनवाई के बाद ये फैसला सुनाया आर्टियो काराले के बाहर प्रदशन कर रहे भारतिय किसान यूनियन महाशक्ति के कारेकरताओं को अधिकारियों ने दिया आसवाशन ओवरलोड वाहन गड़ामुक्त सडकें वाहनों से अवैदुगाई जैसे आरोप लगा कर किसानों ने आर्टियो काराले के बाहर किया प्रदर्शन अधिकारियों ने कारवाई का आस्वाशन देकर धर्ना प्रदर्शन समाप्त कराया किसानों की चेतावनी दो दिन में मांग पूरी नहीं हुई तो टोल टैक्स फिरी करेंगे गंगा का जलिस्तर बढ़ने से मनरा रहा बाल का खत्रा इस्थानिय लोग बेचेन गंगा का कटान होने से राजगार शेत्र में बाल आने की संभावना इस्थानिय लोगों ने अधिकारियों से की समधान करने की मांग हर्शोलास के साथ मनाया गया अजादी के अमरित महुत्साफ कारेकरम मासरस्वती और रानी लक्षमी बाई के चल्णों में किये गए पुश परपित दीप जला कर किया गया शुभारम बारतिय संस्किर्ती एवं राष्टिय धरोहर को सुरक्षित रखने के लिए नवेंबर तक चलेगा ये कारेकरम पिरती दिन किसी एक स्वतंतरता संगराम सेनानी पर विचार रखकर कर कारेकरम को बनाया जाएगा भव्व कारेकरम के अध्यक्ष विजेंदर शर्मा प्रबंदक अजीत प्रसाद जैन तथा विद्याले के प्रधानचारे प्रभात कुमार गुपता एवा मुख्यातीदी के रूप में शुकारपुर बुलोग के नवनिर्वाचित बुलोग प्रमुख पंकच कुमार उपस्तित र रूपे के जूतों पर किया हाथ साफ घटना को अंजाम देकर भागता एक चोर सीसी टीवी में कैद सुभा दुकान खोलने पर हुई पीडितों को जानकारी सूचना पर पहुंची पुलिस घटना की जाच में जुटी बुलन शहर की खुरजनगर कोतवाली श्वेतर की कब वाली बजार की घटना न्यूस डेस्क टाइम 24 न्यूस